नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, वणक्कम। FAQs with doctor Aadil Chimthanawala में आप सबका स्वागत है। और आज का प्रश्न है Air Pollution और homeopathy का रोल। दोस्तों, Pollution तो हर जगह फैला हुआ है, आप मैं सभी इसका शिकार होते जा रहे हैं और बहुत हद तक अभी क्लाइमेट चेंज पे कॉन्फ्रेंस होते रहते हैं, हुआ भी है, तो उम्मीद है कि भाई वो Pollution किस तरह तो भी कंट्रोल हो, लेकिन इसके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों भी इफेक्ट्स, अ, आते हैं। दोस्तों, जो भी बताता हूं मैं, प्लीज़ अपने homeopath से कंसल्ट करके दवा लेंगे। और जो लोग हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, प्लीज़ हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो Air Pollution की बात कर रहे हैं। बड़े-बड़े शहर जैसे दिल्ली है, mumbai है, कलकत्ता है, आ, और इवन टू टायर सिटीज़ के अंदर इतना Pollution दिन भर दिन बढ़ते जा रहा है कि आम आदमी को बहुत मुश्किलें पेश आ सकती है या आ रही है। और एक्यूट केसेस के अंदर तो बहुत सारे जिनको सांस की दिक्कत आती है, सर्दी खांसी बार-बार हो जाना, मुंह सूखना, गले में खराश हो जाना, थोड़े-थोड़े दिनों में अभी सर्दी खांसी ठीक हुई नहीं कि फिर से शुरू हो जाती है और हम उसको एलर्जी का नाम दे के चुप हो जाते हैं। <clears throat> तो जिसको बहुत बार-बार Air Pollution से, यानी हवा से, खास करके डस्ट से, सो कॉल्ड एलर्जी या asthma आप बोल सकते हैं उसको, नेजल asthma, जिसमें नाक बंद होती है मोर, अ, थ्रू आउट, अ, द नाइट और दिन में <coughs> बहती है, अर्ली मॉर्निंग के छींकें आ जाती है और डस्ट में गए तो और घबराहट, अ, होने लगती है। और अगर हमने कोई दवा ले भी लिया तो सर्दी तो थोड़ी बहुत थम जाती है, नाक बहना तो थम जाता है, लेकिन नाक के अंदर कंटिन्यूसली टिंगलिंग होती रहती है। इसके लिए सबसे कॉमन जो दवा यूज होती है वो है nuxvomica. जी हाँ, nuxvomica एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जिसमें सर्दी, बिकॉज एक्यूट सर्दी, अ, Air Pollution की वजह से या डस्ट की वजह से हो सकती है। छींके अगर बहुत ज़्यादा हो, सुबह उठ के पंद्रह पंद्रह बीस बीस छींके, या जब, जब भी बाहर गए या छौंका मारा, <coughs> तड़का मारा, उसके अंदर, अ, छींके आने लगे, तो दवा है आर्सेनिक आयोड। अक्सर हम लोग सिक्स या थर्टी में सुबह दोपहर शाम एक दो तीन दिन लेके, अ, ये कर देते हैं, बंद कर देते हैं, जैसा पेशेंट को आराम हो गया तो। ये वो एक्यूट, किसी किसी को एक्यूट के अंदर, अ, गला चोकिंग जैसा लगने लगता है और एक, अ, बेचैनी जो घबराहट होने लगती है सीने में, जकड़न सा महसूस होने लगता है, ये बहुत ही आम सिम्टम बन गया है आजकल। ये एक्यूट में शुरू होता है और कई लोगों को क्रॉनिक में रहते रहता है। खांसी है लेकिन निकलती नहीं बाहर, और थोड़ी दूर चलते चलते सांस फूल जाती है। फिर अगर आपने डॉक्टर के पास गए तो फिर वो आपको <laughs> डायग्नोस कर सकता है ब्रोंकाइटिस या क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे disease. और ज़रा इसके साथ ठंडी भी बढ़ गई या कुछ ठंडा खाने में भी आ गया या चटपटा खाने में आ गया, बाहर का कुछ खाने में आ गया, तो अक्सर फिर ये फ्लेयर अप हो जाता है, इन्फेक्शन का रूप ले लेता है और फिर वो खांसी जाती ही नहीं है। पहले पहले सूखी खांसी, बाद में गीली खांसी ठसके के साथ। तो अगर सूखी खांसी के साथ अगर पेशेंट यानी गले में भी सूखापन रहता है और छाती में भी सूखापन बना रहता है और ऐसा लगता है कि अंदर जमा है बलगम लेकिन निकल नहीं रहा है, तो एक दवा है ब्लाटा ओरिएंटलिस। जी हाँ, बहुत ही अच्छी दवा है ब्लाटा ओरिएंटलिस। इसको अक्सर मदर टिंचर के फॉर्म में अच्छा उसका रिजल्ट मिलता है, बट पोटेंसी के फॉर्म में भी आप यूज कर सकते हैं जहां आपको टिंचर नहीं मिलता। जैसे जैसे खांसी बलगम आने लगता है या बाहर निकलने लगता है तो अरेलिया रेसिमोसा करके दूसरी मदर टिंचर फॉर्म में या पोटेंसी फॉर्म में, लो पोटेंसी में आप उसको यूज कर सकते हैं। ये तो हुआ कुछ <coughs> एक्यूट केस की बात। इसके लंबे इफेक्ट्स भी हैं। पता है आपको कि Air Pollution की वजह से काफी लोगों का बीपी बढ़ा हुआ रहता है, खून थिक रहता है और उसकी वजह से लकवा मारने का या स्ट्रोक आने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। अब ऐसे कंडीशन के अंदर आप कोई प्रिवेंटिव कैसे कोई दवा ले सकते हैं क्या? तो जी हाँ, एक दवा है टर्मिनेलिया अर्जुना। टर्मिनेलिया अर्जुना अक्सर मदर टिंचर के फॉर्म में यूज किया जाता है। उसको आप हम लोग देते हैं 10 से 15 बूंद दिन में 3 बार कुछ महीनों के लिए। अब क्या, कितना भी आप मास्क पहनो या फिर अनलेस कि आप जगह चेंज नहीं करते या आपका एनवायरनमेंट चेंज नहीं होता, तब तक तो ये आपको सहन करना पड़ सकता है। तो इसका कुछ प्रिवेंटिव, ऑफ कोर्स मैं दवा का प्रिवेंटिव बता रहा हूँ, वैसे तो बहुत ज़्यादा प्रिवेंटिव दूसरी चीज़ है। सबसे पहले है अच्छा डाइट लेना, न्यूट्रिशियस डाइट लेना, नींद बराबर होनी चाहिए, restful sleep. Number of hours important नहीं है लेकिन रेस्टफुल स्लीप इंपॉर्टेंट है, चाहे वो 5 घंटे भी क्यों ना हो, लेकिन अच्छे से सोए ऐसा लगना चाहिए शरीर को। और तीसरा है पानी का हाइड्रेशन। अक्सर हम लोग गर्मी में तो पानी पी लेते, प्यास लगती है तो, लेकिन ठंडी के अंदर अगर कोई एसी के अंदर रहा तो प्यास कम लगती है, लेकिन डिहाइड्रेशन का लेवल बहुत ज़्यादा रहता है और ये सब ऐड करते रहता है। तो पानी डिहाइड्रेशन का लेवल ना करते हुए पानी फिर आपको पीना पड़ेगा, भले आपको आ, ये ना लगे, यानी कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन ना हो तो पानी का एटलीस्ट 2 से 2.5 लीटर या 3 लीटर एक एवरेज अडल्ट को ले लेना चाहिए 18 से लेकर 60 साल की उम्र तक।
दूसरा लंबी है बार बार ब्रोंकाइटिस होना, यानी खांसी, और जो एक बार खांसी हो तो दो दो तीन तीन महीने चलती जाती है, दिन में ज़्यादा, रात में भी रही, फिर दिन रात फिर एक साथ हो जाते हैं, फिर हम लोग एबीसीडी दवा लेते हैं, उससे थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, लेकिन खांसी पूरी तरह से जाती नहीं है। तो ऐसे लोगों के लिए जो लंबे समय तक खांसी because of Air Pollution है, तो एक बहुत ही अच्छा दवा है जिसका नाम है स्क्विला। स्क्विला ये पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं, अगर लंबे समय यूज़ करना है तो टिंचर फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत हद तक ये खांसी को, ये, लॉन्ग टर्म ब्रोंको न्यूमोनिया, जिनको निमोनिया होते रहता है, उसको कंट्रोल करता है। एक्यूट निमोनिया अगर होता है बार बार एक्यूट निमोनिया, किसी की इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है तो एक्यूट निमोनिया हो जाता है because of Air Pollution, तो फिर <clears throat> उसको डिपेंडिंग ऑन symptoms अक्सर हमारे पास आर्सेनिक है या ब्रायनिया है इन अर्ली स्टेजेस, और लेट स्टेज के अंदर फॉस्फोरस है। अगर आप खून के अंदर थोड़ा, अरे सॉरी, बलगम के अंदर थोड़ा सा खून निकलने लगे या अच्छा खासा बलगम निकलना है, पल्सिटिला है, ये सब हम लोग यूज़ कर सकते हैं। अक्सर बुखार बहुत अगर साथ, बहुत साथ में आ गया और बलगम निकल रहा है और खांसी है, तो फिर दवा है हिपरसल्फ। अगर कई बार क्या होता है कि नाक भी बंद है, खांसी भी बहुत ज़्यादा है, कभी नाक बंद रहती है, कभी छींकें बहुत ज़्यादा आती है, कभी नाक बहती रहती है, मिक्सचर ऑफ सिम्टम है, और खांसी जो है सूखी गले से आती है, तो एक दवा है एलियम सीपा जो बहुत कमाल का काम करती है। इवन एलियम सीपा का हमने ये भी देखा गया है जिनको स्ट्रोक का प्रिवेंशन है और जिनको कोलेस्ट्रॉल लेवल्स हाई है और उनको एयर पोल्यूटेड जगह के अंदर रहना पड़ रहा है, तो फिर वो allium cepa mother tincture form में यूज़ कर सकते हैं, या one C, two C, three C अगर मिले तो फिर उसको लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। दोनों प्रोटेक्शन मिलता है ऑब्स्ट्रक्टिव लंग्स disease के साथ में भी और हार्ट disease या स्ट्रोक के आ, आ, साथ में भी उनको मिलता है। <coughs> एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारे सामने आई है Air Pollution की वजह से, वो है कैंसर्स। respiratory tract के बहुत सारे कैंसर्स, या लंग cancer हो या आ, जो हवा की नली है जिसको हम ट्रकिया बोलते हैं या ब्रोंकाई बोलते हैं, उसके कैंसर्स है, तो उसके बहुत अच्छी ट्रीटमेंट homeopathy के अंदर है। अब डिपेंड करता है कि पेशेंट कौन से स्टेट में है, लेकिन cancer ना हो इसके लिए कोई homeopathy मेडिसिन है ऐसा अभी तक इजाद नहीं हुआ, लेकिन एक बार हो गया तो अर्ली स्टेजेस के अंदर अगर हमको मिल जाता है पेशेंट तो हम लोग उसको ट्रीट कर सकते हैं। दोस्तों, Air Pollution के कुछ कुछ मैंने एक पार्ट्स कवर किए हैं, बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन because ये बहुत लोगों ने पूछा है हमको और काफ़ी सारे शहरों के अंदर Air Pollution मिल रहा है अभी, तो ये काफ़ी लोगों को काम में आ सकता है।
एक दवा मैं जाते जाते बता दूं, पोथॉस, ये डस्ट के लिए <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी फॉर्म ऑफ फाइन डस्ट या खास करके अगर Air Pollution के साथ अगर आप ऐसी खदानों में काम कर रहे हैं या और आपको कंटिन्यूसली खांसी, सर्दी, नाक बंद और ये सब बना रहता है, साइनोसाइटिस चोक, साइनस बने रहते हैं, सिर दर्द बने बना रहता है और आपको पता है कि पूरा ऐसा लगता है कि सब चीज़ अंदर बस गया हो, ये कंडीशन के लिए पोथॉस एक बहुत अच्छी दवा है। और दूसरा है स्टिक्टा पल्मोन, काफ़ी अच्छी दवा है, दोनों इसको यूज़ करना चाहिए। सैम्बुकस एक दवा है, सैंग्विनेरिया एक दवा है। ये सैम्बुकस और सैंग्विनेरिया भी अगर आप homeopath है या आप पढ़ सके तो ये दो मेडिसिन आप ज़रूर पढ़िए, सैम्बुकस एंड सैंग्विनेरिया। ये भी ये इन पूरे Air Pollution के रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड हार्ट के पेशेंट्स के लिए काफ़ी फायदेकारक है। अब इन लोग सभी के सिम्टम्स बहुत हद तक मिलते हैं, इसीलिए मैं सिर्फ नाम बता रहा हूँ, एग्जैक्ट बताना बहुत मुश्किल है। सैंग्विनेरिया हम तब देते हैं जब राइट साइड अफेक्शन हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है हमेशा। सैम्बुकस नाक बहुत बह रहा हो, गाढ़ा है, साइनस बड़ा है, सिर दर्द हो रहा है, गला खांसी भी बहुत ज़्यादा है और गले अरे, छाती से बलगम भी निकल रहा है, एक्यूट फेज के अंदर, एक्यूट फेज खत्म ही नहीं हो रहा, हफ्ता हो गया, दो हफ्ता हो गया, दस दिन हो गया, थोड़ा बहुत बुखार भी है, हरारत भी रहती है, जकड़न भी है, तो सैम्बुकस काम में आती है। दोस्तों कोई भी प्रश्न हो तो वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे aadilhomoecentre के नाम से हूँ, वहाँ भी पूछ सकते हैं। और अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो first Sunday of every month में mumbai आता हूँ और बाकी दिन nagpur महाराष्ट्र में रहता हूँ। Please contact me on nine three zero seven nine six five six one eight. और तेईस से लेकर तीस दिसंबर को हमारी विंटर स्कूल होने वाली है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो सेम नंबर nine three zero seven nine six five six one eight. और ये स्कूल ऑफलाइन है nagpur महाराष्ट्र में, ऑनलाइन नहीं है। तो अगर आप चाहे तो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you very much.